तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे कर्मचारी हैं जो कि रिटायर होने वाले हैं। तो ऐसे कर्मचारी जो बार बार पूछते रहते हैं कि उनकी जो यानी कि जो पेंशन बेचेंगे, यानी कि जब वो रिटायर होंगे तो कम्यूटेशन कराना पड़ता है। तो कम्यूटेशन मतलब वो जो पेंशन बेचेंगे तो पेंशन बेचने के बाद उनको फ़ायदा होगा या नुकसान होगा और उनको कितना बेनिफिट इसका मिलने वाला है, कितना उनको अमाउंट एक साथ मिलेगा और कितना अमाउंट वे गवर्नमेंट को पेड कर देंगे। तो पूरी जानकारी मैं फार्मूले के साथ आपको बताने वाला हूँ कि कम्यूटेशन का क्या फार्मूला है, यानी कि पेंशन बेचते हैं तो उसका क्या फार्मूला है और बेचने के बाद आपको कितना पैसा मिलने वाला है। और जैसे कि आपको पता ही होगा कि पंद्रह साल तक आपकी पेंशन में से वो पैसा कटते रहता है और पंद्रह साल के बाद आपको पूरा पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाता है। तो इस दौरान आपको, आप कितना अमाउंट गवर्नमेंट को पेड कर देंगे और आपको क्या मिलेगा, इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको बता दूं कि जब कोई भी केंद्रीय कर्मचारी या फिर कोई भी राज्य कर्मचारी हो, जब वो रिटायर होता है तो उस समय उसके पास ऑप्शन होता है कि वो अपनी पेंशन को बेच के एक साथ पैसा ले सकता है और कुछ भी जो उनको काम होगा वो करा सकता है। लेकिन इसके बदले में उनको, उनका जो है पेंशन में से वो अमाउंट कटेगा, यानी कि 40 परसेंट अगर आप पेंशन बेचेंगे तो 40 परसेंट पेंशन का जो पैसा होगा वो आपकी पेंशन में से, टोटल पेंशन में से कटेगा और जो कि 15 साल तक कटेगा और 15 साल के बाद आपको फुल पेंशन स्टार्ट हो जाएगा मिलना। तो इस दौरान आप गवर्नमेंट को कितना पेड कर देंगे और आपको क्या मिलेगा, चलिए इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो इसके पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ इसको शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब कोई कर्मचारी रिटायर होता है तो उसके पास ऑप्शन होता है कि वे अपनी पेंशन को बेच सकता है, चालीस परसेंट पेंशन वो बेच सकता है। तो दोस्तों, इसका फार्मूला मैं आपको बता दूं कि जब आप रिटायर होते हैं तो मान लीजिए कि आपकी बेसिक समझो, मैं यहाँ पे एक अंदाजे से ले रहा हूँ, साठ हज़ार चार सौ रुपये है। यहाँ पे मैंने एक बेसिक लिया है साठ हज़ार चार सौ रुपये, तो आप अपने हिसाब से ले लीजिए जो भी आपकी बेसिक होगी। तो दोस्तों, ये तो हो गई आपकी बेसिक जब आप रिटायर हो रहे हैं उस समय की। तो इसका हाफ, यानी कि इसका हाफ जो होगा आपकी पेंशन होती है, आपको पता ही होगा बेसिक पेंशन इसका हाफ होगा। तो बेसिक पेंशन साठ हज़ार चार सौ का हो गया तीस हज़ार दो सौ, यानी कि तीस हज़ार दो सौ आपकी बेसिक पेंशन हो गई। अब दोस्तों, आपने चालीस परसेंट आपको पेंशन बेचना है, यानी कि चालीस परसेंट पेंशन आप कम्यूट करा सकते हैं। तो चालीस परसेंट इस अमाउंट का चालीस परसेंट हो गया बारह हजार अस्सी रुपया। जो पूरा टोटल पेंशन था, जो टोटल बेसिक पेंशन था तीस हजार दो सौ, इसका चालीस परसेंट हुआ बारह हजार अस्सी और साठ परसेंट अठारह हज़ार एक सौ बीस रुपया हुआ तो अठारह हज़ार एक सौ बीस रुपया आपको हर महीने पेंशन के रूप में मिलेगा और प्लस इसके ऊपर आपको डीए भी इंक्लूड डीए भी आपको मिलेगा। तो वो जोड़ के टोटल अमाउंट आपको जो है आपकी पेंशन हर महीने की मिलेगी। लेकिन हर महीने आपकी पेंशन में से बारह हज़ार अस्सी रुपये माइनस किया जाएगा, क्योंकि आपने चालीस परसेंट पेंशन बेचा है और उसका आपको एक साथ पैसा मिल जाएगा। तो इसका दोस्तों आपको बता दूं कि कितना अमाउंट आपको मिलेगा। तो इसका एक फार्मूला है, जो आपकी बेसिक पेंशन है उसमें मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी से और मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व, बारह से मल्टीप्लाई करेंगे और जिस साल में आप रिटायर हो रहे हैं, जिस वर्ष में आप रिटायर हो रहे हैं, तो उस वर्ष का अगला, अगला जो है ये कम्यूटेशन वैल्यू मानी जाती है। जैसे कि आप साठ साल में कोई भी केंद्रीय कर्मचारी रिटायर होता है तो इकसठ साल को उसकी वैल्यू को देखते हैं, जो कम्यूटेशन की वैल्यू है वो इकसठ साल पे मानी जाएगी। तो कम्यूटेशन की वैल्यू है वो eight point one nine four आप देख सकते हैं। साठ साल में आप रिटायर हो रहे हैं तो उसके आगे वाला इकसठ साल का कम्यूटेशन वैल्यू को लिया जाता है। तो eight point one nine four ये अमाउंट है। तो ये eight point one nine four इसमें से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें से और डिवाइड बाय हंड्रेड कर देंगे। जैसे कि इसका फॉर्मूला मैं आपको बता दूं क्लियर कट, तो basic pension multiply by forty multiply by twelve multiply by eight point one nine four अगर साठ साल पे रिटायर हो रहे हैं तो डिवाइड बाय हंड्रेड। अब ये करने पे जो अमाउंट आएगा वो आपकी जो है टोटल कम्यूटेशन हो जाएगी। इतना इतना जो है कम्यूटेशन आपको मिल जाएगा, एक साथ पैसा आपको मिल जाएगा। तो इस केस में जैसे कि इनकी बेसिक साठ हजार चार सौ थी तो इनका बेसिक पेंशन हो गया तीस हजार दो सौ और चालीस परसेंट पेंशन इन्होंने बेचा तो बारह हजार अस्सी रुपये यहाँ पे माइनस किया जाएगा। और इसके बाद आपकी जो आ, आ, पेंशन बचेगी वो आपको हर महीने पेंशन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अठारह हजार एक सौ बीस रुपये उनको हर महीने पेंशन के रूप में मिलेगा और उसके ऊपर डीए भी इंक्लूड किया जाएगा। तो इस प्रकार से टोटल कम्यूटेशन के रूप में उनको ग्यारह लाख सत्तासी हजार आठ सौ दो रुपये उनको एक साथ पैसा दे दिया जाएगा। अब दोस्तों आपको कितना गवर्नमेंट को भरना पड़ेगा, तो इसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चालीस परसेंट आपने पेंशन बेचा तो बारह हजार अस्सी रुपये आया, तो बारह हजार अस्सी मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, यानी कि आपको पता ही होगा कि पंद्रह साल तक आपकी पेंशन में से कटता रहेगा। तो बारह हजार अस्सी मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन जो टोटल अमाउंट आया, ये अमाउंट आपको गवर्नमेंट को भरना पड़ेगा पंद्रह साल तक, और पंद्रह साल के बाद आपकी फुल पेंशन स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक, एक एक्सेल सीट बनाई है। इस एक्सेल सीट में आपको अपना जो है बेसिक डालनी है, उसके बाद सिस्टम ऑटोमेटिक कैलकुलेशन कर देगा कि आपको टोटल कम्यूटेशन के रूप में टोटल पेंशन बेचने के बाद आपको टोटल पैसा कितना मिलने वाला है और आपकी पेंशन बेचने के बाद आपकी टोटल पेंशन कितनी हर महीने आपको क्रेडिट होगी और इसके साथ ही साथ आपको आ, कितना अमाउंट गवर्नमेंट को भरना पड़ेगा, ये पूरी जानकारी आपको एक क्लिक पे मिल जाएगी। केवल आपको अपनी बेसिक पेंशन डालनी पड़ेगी।
केवल आपको लास्ट बेसिक आपकी डालनी पड़ेगी, उसके बाद आपका टोटल कैलकुलेशन हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो, ये जो ऐप है इसकी लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर लीजिए और इसमें अपनी लास्ट बेसिक डाल दीजिए। उसके बाद सिस्टम ऑटोमेटिक कैलकुलेशन कर देगा कि आपकी टोटल जो है पूरा कैलकुलेशन कितना होने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको क्लियर कट बता दूं कि कम्यूटेशन का जो फार्मूला मैंने बताया है वही फार्मूला सभी स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के लिए भी लागू होगा। तो यह कम्यूटेशन का फार्मूला मैं एक बार आपको फिर से रिपीट करके दे देता हूँ। यहाँ पे बेसिक पेंशन जिस समय आप रिटायर हो रहे हैं तो उस समय जो आपकी लास्ट बेसिक होगी, जैसे कि साठ हज़ार चार सौ लास्ट बेसिक यहाँ पे है, तो उसका हाफ उनकी बेसिक पेंशन होती है, तो तीस हज़ार दो सौ बेसिक पेंशन हो गई, multiply by forty multiply by twelve multiply by eight point one nine four. अगर साठ साल में रिटायर हो रहे हैं तो, अगर आपकी एज अट्ठावन साल में रिटायर हो रहे हैं तो उनसठ साल का जो है कम्यूटेशन वैल्यू पकड़ा जाएगा। कम्यूटेशन वैल्यू की मैं चार्ट आपको प्रोवाइड करा के दे दूंगा, वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद डिवाइड बाय हंड्रेड कर देंगे तो आपका जो है टोटल कम्यूटेशन कितना बनेगा, कितना पैसा आपको एक साथ मिल जाएगा और आपको उसके बाद आपकी टोटल पेंशन कितनी होने वाली है, पूरी जानकारी आपको एक क्लिक पे मिल जाएगी। तो दोस्तों इस जो लिंक है मैं इसकी लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से जाइए और अपनी अपनी जो है लास्ट बेसिक डाल दीजिए। उसके बाद पूरा सिस्टम ऑटोमेटिक कैलकुलेशन कर देगा कि आपको टोटल आपका टोटल कैलकुलेशन कितना होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए जानकारी पूर्वक रहेगा। अगर ये आपके लिए वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।